हेलो एवरीवन, जय हिंद। आज है 2 अक्टूबर और आज के इस वीडियो में हम 2 अक्टूबर से बनने वाले करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। इसके पहले हम रिवीजन कर लेते हैं। 1 अक्टूबर को हम लोगों ने कौन कौन से क्वेश्चन पढ़े थे। अभी हाल ही में ईडी के द्वारा पीएफआई के लिए ऑपरेशन ऑक्टोपस चलाया गया, जो कि चर्चे में रहा। जनजातियों के लिए विश्व कोष जारी करने वाला पहला राज्य ओडिशा बना है। भारत के नए अटॉर्नी जनरल, अटॉर्नी जनरल का उल्लेख आर्टिकल 76 में है, 76 में, तो ये आर वेंकट रमणी बन गए हैं। लता मंगेशकर अवार्ड, राष्ट्रीय लता मंगेशकर अवार्ड से तीन व्यक्तियों को, मतलब चार लोगों को सम्मानित किया गया है तीन अलग अलग सालों के लिए। 2019 में शैलेंद्र सिंह, 2020 में आनंद मिलन और 2021 के लिए कुमार सानू को। अभी हाल ही में ग्रामीण विकास मंत्रालय ने जलदूत ऐप लॉन्च किया है। उत्तर प्रदेश का चौथा टाइगर रिजर्व रानीपुर वन्य जीव अभ्यारण्य बनने जा रहा है। उत्तर प्रदेश का चौथा होगा, लेकिन ये बुंदेलखंड का पहला होगा। उत्तर प्रदेश का कैसे चौथा? एक तो दुधवा, दूसरा पीलीभीत, तीसरा अमनगढ़, अब चौथा रानीपुर बनने जा रहा है। फिर हमने नेक्स्ट डिस्कस किया था विश्व अनुवाद दिवस, तो ये 30 सितंबर को मनाया जाता है। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में भारत 40वें स्थान पर है, टॉप पर इसमें स्विट्जरलैंड है। और विश्व का सफारी, सबसे बड़ा सफारी पार्क ये हरियाणा के गुरुग्राम में स्थापित किया जाना है। <clears throat> ये सभी क्वेश्चन हम लोगों ने कल पढ़ लिए थे। तो आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है ये इंटरनेशनल न्यूज बनी है, रशिया और यूक्रेन से ही संबंधित है। सवाल है कि अभी हाल ही में रशिया ने यूक्रेन के कितने क्षेत्रों पर कब्जा किया है। देखिए, कभी भी मैं आप लोगों को कोई नेशनल या इंटरनेशनल न्यूज बताती हूँ ना, जरूरी नहीं कि एग्जाम में एज it is पूछा जाएगा, लेकिन जिस हिसाब से मैं इसके एक्स्ट्रा फैक्ट, इसकी लोकेशन या कुछ एडिशनल जानकारी देती हूँ, वो आप लोग ध्यान से सुना करिए। तो अभी हाल ही में ना रशिया ने यूक्रेन के टोटल 4 क्षेत्रों पर कब्जा कर लिया है। अब रशिया यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट बीते 7 महीनों से चर्चे में है। एकदम बेसिक से हम समझ लेते हैं इसके बारे में। मैंने एक मैप ऐड किया है, हालांकि जब मैं आपको इस वीडियो की पीडीएफ प्रोवाइड कराऊंगी Telegram में तब इस मैप को हटा दूंगी, बस समझाने के लिए कि ऐसा कोई स्टूडेंट जो कि फर्स्ट टाइम मेरी क्लास को देख रहा है तो भाई मैपिंग तो थोड़ी बहुत आप लोगों को आनी ही चाहिए कि ये नॉर्थ अमेरिका है, ये साउथ अमेरिका है, ये अफ्रीका वाला क्षेत्र है, ये ऑस्ट्रेलिया है, मतलब ये ओशनिया वाला क्षेत्र है, और फिर ये सबसे बड़ा प्रायद्वीप अरब प्रायद्वीप है, ये यूरोप हो गया है ना, और फिर ये जो जिसकी मैं बात कर रही हूँ ये एशिया, इसे आप ध्यान से देखेंगे क्योंकि आज जो हमारा मुद्दा है इर्द गिर्द इसी के है पूरे। रशिया को मैंने टारगेट किया, मतलब आ, रेड कलर से जो आप नक्शा देख रहे हैं ये रशिया का है। अब रशिया क्या एशिया में आता है या यूरोप में आता है? तो देखिए रशिया का ना आ, कुछ हिस्सा एशिया में आता है जिसे हम कहते हैं साइबेरिया, और रशिया की जो कैपिटल है मॉस्को, ये आती है यूरोप महाद्वीप में। तो आप कह सकते हैं ये दो महाद्वीपों में फैला देश है रशिया। अब जिस पॉइंट को मैं नोट करने के लिए कहूंगी आप इसे देखेंगे, ये क्या है? कैस्पियन सी, ठीक है। कैस्पियन सी के इर्द गिर्द 5 कंट्री बसी हुई है। इसकी ट्रिक मैं आप लोगों को बता देती हूँ। ट्रिक है कृति, किसी लड़की का नाम कृति होता है लेकिन आप कृति याद रख लें। K for Kazakhstan, R for Russia, A for Azerbaijan, और T for Turkmenistan, I for Iran हो जाएगा। ये पांच कंट्रीज जो कि इससे सीमा साझा करती है, ठीक है। अब इसी को आप ध्यान से देखेंगे, इसी लोकेशन के पास, मतलब इधर रशिया है और इधर जो यूक्रेन वाला क्षेत्र है, यूक्रेन। देखिए अभी मैंने आपको जो कैस्पियन सी की लोकेशन दिखाई है ना, ये कुछ यहाँ पास स्थित है, ये कैस्पियन सी वाला एरिया है। और कैस्पियन सी के बगल में यदि आप देखेंगे ये वाला हिस्सा, ये है ब्लैक सी का, यानी कि काला सागर का। तो काला सागर के ऊपर में कुछ यहाँ स्थित है यूक्रेन, है ना, ये आप यूक्रेन वाला क्षेत्र देख रहे हैं। अच्छा, रशिया और यूक्रेन की जो जंग है किस कारण से शुरू हुई, तो ये तो आप लोगों को मालूम होगा भाई, आप किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इनकी हिस्ट्री अभी बीते कुछ समय से न्यूज़ चैनलों वालों न्यूज़ चैनल वालों ने भी इस पर काफी रिपोर्ट है जो कि कवर की थी। जी सेवन कंट्रीज के बारे में मैंने आप लोगों को काफी बार बताया है। जी सेवन कंट्रीज यानी कि ग्रुप ऑफ सेवन कंट्रीज, ये ग्रुप ऑफ सेवन कंट्रीज में कौन कौन शामिल हो जाएगी? एक ऊपर है कनाडा, कनाडा के नीचे में अमेरिका यूएसए, दो नॉर्थ अमेरिका से हो गया, ठीक है। और एशिया से ना केवल जापान इसमें शामिल है, तीन ये इजीली याद हो गए, और चार इसमें जो कंट्री है ये हो जाएंगी यूरोप से। ये वाला जो क्षेत्र है यूके का, ये शामिल है। इसके बाद यहाँ इटली है, माफ कीजिए इटली थोड़ा सा दूर बना दिया मैंने, ये है इटली वाला क्षेत्र, ये इसमें शामिल है, यूके इटली हो गया, जर्मनी और फ्रांस, तो ये हो गया फ्रांस, और इधर कहीं जर्मनी की लोकेशन है, है ना। तो ये चार कंट्री यूरोप से, दो नॉर्थ अमेरिका से और एक एशिया से हो जाएगी, जो कि ग्रुप ऑफ सेवन, इन सात देशों का ये संगठन था, एक अंतर सरकारी संगठन जिसकी जो स्थापना कब की गई थी, 1975 में, 1975 में इसकी जो स्थापना है ये की गई थी। लेकिन उन्नीस सौ अंठानवे के आते आते तक, माफ कीजिए उन्नीस सौ अंठानवे नहीं, ये उन्नीस सौ संतानवे था, 1997, उन्नीस सौ संतानवे में ना रशिया भी इसमें शामिल हो गया, एक और कंट्री जुड़ गई, तब इसे group eight, group of eight countries के नाम से जाना जाने लगा। सब कुछ सही चल रहा था, बैठ के भी प्रॉपर आयोजित की जा रही थी, लेकिन 2014 में, अब से यदि हम कहें तो आठ साल पहले, रशिया का ये जो क्रीमिया वाला क्षेत्र देख रहे हैं ना, माफ कीजिए रशिया का, अब हाँ रशिया का हो गया, ये पहले यूक्रेन के क्षेत्राधिकार में आया करता था, लेकिन 2014 में अभी ज्यादा समय भी नहीं हुआ आप कहेंगे तो, रशिया के द्वारा ये क्रीमिया अधिग्रहण कर लिया गया, मतलब कि क्रीमिया वाले क्षेत्र को हथिया लिया गया, अपने कब्जे में ले लिया गया, जिसकी बगावत ये ग्रुप ऑफ सेवन कंट्रीज करने लगे। यूक्रेन में भी असंतोष था ही, लेकिन ये अब उसके पक्ष में चला गया था क्रीमिया, है ना। तभी से दोनों देशों के बीच में खुन्नस थी, युद्ध जैसे आसार पहले भी नजर आ रहे थे, लेकिन इस साल जो देखने को मिला ये बीते आठ सालों में नहीं देखने को मिला है, जिस हिसाब से हिंसा की भी घटना इन क्षेत्रों से हम देखते आ रहे हैं। तो अभी क्या न्यूज आई है कि मॉस्को, जो कि रशिया की कैपिटल है, मॉस्को ने अभी हाल ही में चार यूक्रेनी क्षेत्र, जिसमें कि डोनेस्क, लुहांस्क, लोकेशन देखेंगे तो ये हो गया डोनेस्क, ये हो गया लुहांस्क, फिर जापोरेजिया और खेरसान, जापोरेजिया की लोकेशन कुछ यहीं पास स्थित है, जापोरेजिया, लुहांस्क, इसकी लोकेशन पॉइंट नहीं हो रही मैप में, लेकिन इर्द गिर्द बसे ये क्षेत्र है, तो इस पर भी कब्जा कर लिया है। इसके कारण और यहाँ पर बवाल मचा हुआ है। ठीक है, सात महीने से जंग जारी है, आप लोगों को मालूम है। इसी बीच अब क्या है कि यूक्रेन के लिए बुरी खबर आई है, मतलब कि यूक्रेन के चार राज्यों को जिस पर अभी हाल ही में रशिया ने कब्जा कर लिया था, अब क्या है कि रशिया के जो प्रधानमंत्री है राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन, इसने ऑफिशियली रशिया में इन चार क्षेत्रों को या चार राज्यों को शामिल कर लिया है। इसके लिए क्रेमलिन में एक भव्य आयोजन किया गया था, जिसमें कि रशिया ने ये कहा है कि इन इलाकों, जिन चार इलाकों की बात की जा रही है, इन्हें हम हमने कब्जा नहीं किया है, ना हथियाया बिल्कुल नहीं है, यहाँ हमने जनमत संग्रह कराया है। अब पॉलिटी में आप लोगों ने पढ़ा होगा जनमत संग्रह क्या है भाई, मतलब हम जनता से ही पूछ करके, जनता के कहे अनुसार ये कह लीजिए, इसके बाद ही इसे हम अपने क्षेत्र में शामिल कर रहे हैं। हालांकि मॉस्को प्रशासन ने ये दावा किया कि जो डोनेस्क वाला क्षेत्र है, यहाँ निन्यानवे प्रतिशत जनता, लुहांस्क में अट्ठानवे परसेंट जनसंख्या, जापोरेजिया में तिरानवे और खेरसान की सतासी प्रतिशत जनसंख्या है ना जो ये रशिया के क्षेत्र में ही शामिल होना चाह रही थी, इसीलिए जो जनमत संग्रह है ये रशिया के पक्ष में आया है। हालांकि जो यूक्रेन है और जो अन्य पश्चिमी देश है इसे ये अवैध बताते हैं। और आधिकारिक तौर पर जो रशिया है, मतलब कि रशिया में जापोरेजिया, खेरसान को शामिल कर लिया गया है और इसके अलावा डोनेस्क और लुहांस्क इसे भी अब शामिल किया जाना है। तो अब कह सकते हैं कि ये सारे घटना के बाद एक तरह के रशिया सॉरी रशिया बार बार मुंह में आ रहा है, यूक्रेन, इसे एक बड़ा झटका भी लगा है। और अमेरिका ने ये तक कह दिया है कि जिन क्षेत्रों का अधिग्रहण किया गया है रशिया के द्वारा, हम उन क्षेत्रों को कभी भी मान्यता प्रोवाइड नहीं कराएंगे। तो ये थी पूरी घटना। इस क्वेश्चन से रिलेटेड थोड़ा सा लंबा टाइम इसमें खिंच गया है, इंटरनेशनल न्यूज में थोड़ा टाइम लग जाता है। रशिया के बारे में बेसिक आप लोगों को बताते ही रहती हूँ, capital Moscow, currency rouble, president, prime minister वगैरह। दो इंपॉर्टेंट चीजें मैं आप लोगों को बता देती हूँ। एक तो मिसाइल का नाम याद रख लीजिए, सॉरी मिसाइल नहीं है, युद्धपोत एक्चुअली मैं याद कराना चाह रही थी। ये जो ब्लैक सी वाला क्षेत्र आप देख रहे हैं ना, यहाँ रशिया को जो सबसे बड़ा युद्धपोत था मॉस्कोवा, इसे मार गिराया गया था। किसके द्वारा? यूक्रेन के द्वारा। तो यूक्रेन ने किस मिसाइल से इसे दागा था? नेपच्यून मिसाइल। ये आपके एग्जाम का पार्ट बन चुका है, इसलिए यहाँ रिपीट करवा रही हूँ। फिर अगले प्रश्न की तरफ चलें। आरबीआई की जो एमपीसी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है, इसने अभी हाल ही में भारत के विकास का अनुमान क्या लगाया है? अक्टूबर 2022 के बाद की ये जो मीट है, इसमें इसने भारत के विकास का दर सात प्रतिशत लगाया है। पहले इसका कहना था कि भारत का जो अनुमानित वृद्धि दर है ये सात दशमलव दो प्रतिशत रहेगी, इसने अपने अनुमान को घटा दिया है। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, पहले भी मैं आपको बता चुकी हूँ कि इसके अध्यक्ष जो होते हैं ऐसे मैं बता देती हूँ, तीन तीन के फॉर्म में याद रखिए। इसमें तीन जो सदस्य होते हैं एक्चुअल में टोटल यदि हम कहें तो छह मेंबर होते हैं। तीन कौन होते हैं? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के होते हैं और तीन होते हैं आरबीआई के। तो भारत में जो मुद्रास्फीति का जो निर्धारण करती है repo rate, reverse repo rate वगैरह आपको बताया था ना मैंने, रेपो रेट कितनी है चलिए बताइए करंट टाइम में 5.40%, एग्जैक्ट आंकड़ा यही है। तो ये सभी आरबीआई के द्वारा, मतलब कि इसकी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी जो कि 2016 में उर्जित पटेल की सिफारिश पर लाई गई थी। उर्जित पटेल आरबीआई के पूर्व गवर्नर रह चुके हैं। तो अब इसने क्या है कि भारत की अनुमानित वृद्धि दर सात प्रतिशत फोरकास्ट की है। अभी बीते दिनों में मैंने आपको ये भी बताया था कि एडीबी जो है एशियाई विकास रिपोर्ट के अनुसार इसने भी भारत की जो जीडीपी रेट है सात प्रतिशत ही फोरकास्ट की है। अभी हाल ही में अड़सठवें नेशनल फिल्म अवार्ड प्रोवाइड कराए गए हैं। इसमें बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसे मिला है? हालांकि जब विजेता की घोषणा हुई थी तभी मैं आपको पढ़ा चुकी थी, लेकिन ये अब अवार्ड मिल चुका है। बेस्ट एक्ट्रेस का मिला है बॉलीवुड एक्टर अजय देवगन और एक साउथ के एक्टर हैं सूर्या, इन दोनों को ही ये अवार्ड जो कि प्रोवाइड कराया गया है। अजय देवगन को इनकी जो फिल्म है तानाजी, इनके लिए ये अवार्ड मिला है और सूर्या को इनकी फिल्म सोराराई पोटारकू के लिए बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया है। आशा पारेख को दादा साहब फाल्के अवार्ड मिला, ये बता चुकी हूँ। चलिए आप लोगों के लिए सवाल है कि आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि इसी नेशनल फिल्म अवार्ड में बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किसने जीता है, ठीक है, ये आप लोगों को बताना है। अमिताभ बच्चन जी को 2018 में दादा साहब फाल्के अवार्ड मिल चुका है। 2019 का ही मिला है किसे? नहीं माफ कीजिए, 2019 का रजनीकांत को, 2020 का मिला है आशा पारेख को, ठीक है। अगला प्रश्न है, केंद्रीय पर्यटन मंत्रालय ने रिपोर्ट जारी की है जिसके अनुसार 2021 यानी कि बीते साल विदेशी पर्यटकों की संख्या सबसे अधिक किस राज्य में थी? मतलब कि सबसे ज्यादा विदेशी लोग किस राज्य में घूमने आए हैं? तो सबसे ज्यादा आए हैं महाराष्ट्र और तमिलनाडु में। यदि देखा जाए ना तो गोवा हालांकि एक टूरिज्म का हब बना हुआ था, विदेशी पर्यटकों को भी आकर्षित करता था, लेकिन बीते समय में देखा गया है कि इसमें महाराष्ट्र और तमिलनाडु ये सुधार के साथ, मतलब कि विदेशी पर्यटकों को सबसे ज्यादा इन्होंने आकर्षित किया है। ये रिपोर्ट रिलीज की गई है अभी हाल ही में केंद्रीय पर्यटन मंत्रालय के द्वारा। अच्छा, अभी पर्यटन दिवस भी तो मनाया गया है, विश्व पर्यटन दिवस 27 सितंबर को, तभी ये रिपोर्ट रिलीज की गई है हमारे जो उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़, इनके द्वारा। इस मामले में इंटरनेशनल टूरिज्म डेस्टिनेशन गोवा को भी पछाड़ दिया गया है और धार्मिक बिहार धार्मिक पर्यटन का हब बनता दिखाई दे रहा है। अच्छा, टॉप टेन में बिहार भी शामिल है जहां पर्यटक घूमना पसंद कर रहे हैं। अब यहाँ पर मैप तो नहीं रखी हूँ, आज कुछ एडिशनल जानकारी हम वैसे ही ओरली डिस्कस कर लेते हैं, जैसे कि मध्य प्रदेश सबसे ज्यादा टाइगरों की संख्या यही है, इसलिए इसे टाइगर स्टेट के नाम से जाना जाता है। अभी जो उत्तर प्रदेश है ये पांच एयरपोर्ट वाला, पांच इंटरनेशनल एयरपोर्ट वाला भारत का पहला राज्य बना है। राजस्थान से आप ये रिलेट कर सकते हो कि दुनिया की जो सबसे बड़ी ई कॉमर्स कंपनी है अमेज़न, मतलब कि भारत में से पहली बार हो रहा जब कोई e commerce company solar farm लगाने जा रही है, तो राजस्थान में तीन सोलर फर्म लगाएगी अमेज़न। और हरियाणा का कल ही मैंने आप लोगों को बताया था कि विश्व का सबसे बड़ा सफारी पार्क ये गुरुग्राम हरियाणा में स्थापित करने जा रहा है। गुजरात से रिलेट करोगे तो अटल ब्रिज याद रख सकते हो, और कर्नाटक से याद करोगे तो दुनिया का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन हुबली, जिसका नाम बदल करके श्री सिद्धुरुद्र स्वामी जी रेलवे स्टेशन किया गया है, ये हो जाएगा कर्नाटक से। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दुनिया का पहला सीएनजी टर्मिनल की आधारशिला रख दी है, कहाँ रखी है? तो ये रखी है भावनगर में। बीते डेढ़ से दो साल हो गए मुझे आप लोगों को ये बताते हुए कि भाई गुजरात का जो भावनगर है, यहाँ दुनिया का पहला सीएनजी टर्मिनल बनने जा रहा है। तो अब फाइनली इसकी आधारशिला रख दी गई है प्रधानमंत्री के द्वारा। तो इसके बारे में थोड़ा हम डिस्कस करेंगे, क्या है सीएनजी टर्मिनल, क्या इसकी वैल्यू है वगैरह वगैरह। तो गुजरात के भावनगर के पास, आज गुजरात के नक्शे में यदि आप देखेंगे ना तो भावनगर की लोकेशन कुछ यहाँ देख पा रहे हैं। ये गल्फ ऑफ खंबात, खंबात की खाड़ी से लगा हुआ ही है। हालांकि गुजरात का जब आप मैप देखते होंगे तो दो खाड़ी आप याद रखते होंगे, एक गल्फ ऑफ कच्छ है और गल्फ ऑफ खंबात है। तो इसकी लोकेशन आप देखेंगे, क्योंकि कुछ ऐसे न्यूज जो होते हैं ना जो चर्चे में रहते हैं, तो इसकी लोकेशन से भी सवाल पूछ लिए जाते हैं। कूट में जो दिया जाता है ना, कूट वन टू थ्री, इसमें कंफ्यूज करने वाले कुछ ऐसे ही सवाल दिए जाते हैं, ठीक है। ये खंबात की खाड़ी वही है जहां से <clears throat> जहां नर्मदा नदी आकर के गिरती है, है ना। तो यही क्या है, भावनगर। और भावनगर में ही सबसे बड़ा या पहला आप कह लीजिए सीएनजी टर्मिनल ये स्थापित किया गया है। अच्छा, टर्मिनल का क्या मतलब होता है? टर्मिनल शब्द काफी बार आप लोगों ने पढ़ा होगा, मैंने भी काफी बार बताया है आप लोगों को, जैसे रेलवे टर्मिनल बता चुकी हूँ, फिर एयरपोर्ट के फॉर्म में भी काफी बार बताया है ना, airport terminal, terminal one, T one, T two, T three, ऐसे करके। <clears throat> रिसेंटली टर्मिनल से मैंने आपको रेलवे टर्मिनल ही बताया था कि भाई जो बैंगलोर है ये भारत का पहला इंटीग्रेटेड एसी टर्मिनल बना है, है ना, उस फॉर्म में बताया था। तो टर्मिनल का कहने का मतलब है कि जैसे एयरपोर्ट के फॉर्म में हम देखें तो टर्मिनल मतलब जहां जो फ्लाइटें हैं ये आ जा सकती हैं। तो यहाँ हम सीएनजी की बात कर रहे हैं, सीएनजी यानी कि कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। तो भारत में ना देखो पचास प्रतिशत सीएनजी है ना जो भारत में ही बन जाता है, लेकिन पचास प्रतिशत जो कि है भारत इंपोर्ट करता है दूसरे देशों से। दूसरे देशों में जैसे कि मिडिल ईस्ट कंट्रीज है, फिर कतर जैसे देशों से ये पचास प्रतिशत सीएनजी का जो इंपोर्ट करता है। तो उसी के लिए, उसी सीएनजी के लिए ये दुनिया का पहला डेडिकेटेड टर्मिनल, मतलब कि विदेशों से यहाँ सीएनजी आएगा वो तो ठीक है, लेकिन भारत के अन्य हिस्सों से भी उसी के लिए पूरी तरह से एक तरह का डेडिकेटेड हब आप कह सकते हैं, जो कि कहाँ बनने जा रहा है, भावनगर में बनने जा रहा है। ऐसा अभी तक विश्व में कहीं ऐसी व्यवस्था नहीं है जो कि पूरी तरह से इसी के लिए डेडिकेटेड हो, तो ये भावनगर में बन रहा है। तो इसके बनने के बाद आप कह लीजिए कि जो गुजरात है ये भारत का ऐसा पहला राज्य हो जाएगा जहां सीएनजी और एलएनजी, एलएनजी यानी कि लिक्विफाइड नेचुरल गैस, दोनों टर्मिनल ही हैं।
एलएनजी के दो तीन टर्मिनल मुझे लगता है वैसे ही हैं, लेकिन सीएनजी का पहली बार बनने जा रहा है, ठीक है। अब चलिए ऑप्शन के माध्यम से हम डिस्कशन करें। अहमदाबाद साबरमती नदी के किनारे बसा हुआ है। जस्ट मैंने आपको यहाँ से अटल ब्रिज रिलेट करवाया है जिसका उद्घाटन प्रधानमंत्री ने किया है। और हैदराबाद जो कि तेलंगाना की राजधानी है, यहाँ स्टेच्यू ऑफ इक्वालिटी, माफ कीजिए शांति लिख रही हूँ, शांति नहीं होगा एकता होगा, तो एकता की प्रतिमा का अनावरण, वल्लभाचार्य की प्रतिमा है, इसका भी अनावरण प्रधानमंत्री ने किया है। और पानीपत ये कहाँ स्थित है? हरियाणा में। तो भारत का पहला टू जी एथेनॉल प्लांट है जो कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पानीपत से लॉन्च किया है। अगला प्रश्न, अंडर सेवनटीन महिला फुटबॉल सुब्रतो कप। अब सुब्रतो कप किससे रिलेटेड है? तो फुटबॉल से रिलेटेड है, इतना बेसिक आप लोगों को मालूम होगा। तो अंडर सेवनटीन महिला सुब्रतो कप 2022 हाल ही में जीत लिया है झारखंड ने। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो मणिपुर को हरा करके झारखंड ने ये खिताब अपने नाम किया है। और सुब्रतो कप टूर्नामेंट भारत के पहले एयर चीफ रहे मार्शल सुब्रतो मुखर्जी के नाम पर रखा गया था और इसकी शुरुआत 1960 में हुई। उस हिसाब से हम देखें तो इसका इकसठवां एडिशन था। इसका आयोजन स्थल मतलब कि हुआ जो इसका वेन्यू ये दिल्ली रहा। झारखंड की मैं बात करूं इसकी राजधानी हो जाएगी रांची, मुख्यमंत्री हो जाएंगे हेमंत सोरेन, राज्यपाल हो जाएंगे रमेश बैस। बेतला नेशनल पार्क यहाँ का एकमात्र नेशनल पार्क है। इसके अलावा जामताड़ा जिला यहीं स्थित है, जिसे अभी हाल ही में भारत का पहला हर घर हर सॉरी हर गांव पुस्तकालय वाला पहला जिला ये जामताड़ा ही बना है। अभी हाल ही में जो डब्ल्यू एच ओ है यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, इसके द्वारा झारखंड को जो तंबाकू होते हैं ना, तंबाकू नियंत्रण के लिए अवार्ड भी प्रोवाइड कराया गया है। अब ऑप्शन की बात करें हम तो हरियाणा में खेलो इंडिया यूथ गेम्स का चौथा एडिशन आयोजित किया गया था, जिसमें कि विजेता ना मतलब कि टॉप पर इसमें हरियाणा ही रहा था। केरल ने भी हाल ही में संतोष कप अपने नाम किया। अब कमेंट बॉक्स में बताइए, चलिए संतोष कप किससे रिलेटेड हो जाएगा? फुटबॉल से है, हॉकी से है, क्रिकेट से है, किससे है? क्रिकेट से डिस्कशन करें तो हम रणजी ट्रॉफी किसने जीती है? मध्य प्रदेश ने जीती है। अगला प्रश्न, पिनाका रॉकेट सिस्टम खरीदने वाला दुनिया का पहला देश कौन बना है? तो आर्मेनिया जो है, लोकेशन गलत यहाँ ट्रैक हो गई है, अजरबैजान की। चलिए, तो पिनाका रॉकेट सिस्टम खरीदने वाला दुनिया का पहला देश बनने जा रहा है आर्मेनिया। पिनाका क्या है? तो पिनाका एक multi barrel rocket launcher system है जिसे डीआरडीओ के द्वारा डेवलप किया गया है। ये 44 सेकंड में मतलब कि एक मिनट से भी कम समय में बहत्तर रॉकेट, 72 रॉकेट दाग सकता है। इसको आसानी आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाया जा सकता है। मतलब आप कह सकते हैं कि इजी टू कैरी है, ठीक है। <clears throat> अच्छा, आर्मेनिया की लोकेशन यहाँ गलत हो गई है और जब मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड कराऊंगी तो मैं इसे अपडेट कर दूंगी। मैप चेंज करने का कोई मतलब नहीं है, यहाँ से मुझे बन भी नहीं पाएगा। ये इसी के पास ही, अजरबैजान के पास, अजरबैजान के थोड़ा ऊपर यहाँ अजरबैजान लिखा है, इसलिए इसका मतलब ये नहीं समझेंगे कि डील अजरबैजान के साथ है। देखो कैस्पियन सी, वही डिस्कशन आ गया ना, कैस्पियन सी की जो मैं ट्रिक बताई थी कृति करके, तो कैस्पियन सी के किनारे बसी पांच कंट्री जिसमें कि आर्मेनिया नहीं है, ये जरूर याद रखेंगे। ए से अजरबैजान और आर्मेनिया में कंफ्यूज नहीं हो जाइएगा, ठीक है। तो ये डील है आर्मेनिया और भारत की। रशिया के साथ भारत मतलब एस फोर हंड्रेड ले ही चुका है, इसके अलावा A K two zero three assault rifle ले रहा है भारत रशिया से। फिलीपींस ने इंटरेस्ट दिखाया है भारत की स्वदेश निर्मित ब्रह्मोस मिसाइल को खरीदने के लिए। और हेरॉन ड्रोन भारत किससे ले रहा है? इसराइल से ले रहा है। अगला प्रश्न, चर्चे में रहा ऑपरेशन गरुड़ की शुरुआत किसने की है? तो अभी हाल ही में जो सीबीआई है, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन, इसके द्वारा नशीली दवाओं की तस्करी को रोकने के लिए या खुफिया जानकारी एकत्रित करने के लिए ऑपरेशन गरुड़ की शुरुआत की है। सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन 1963 में अस्तित्व में आया, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। सुबोध कुमार जायसवाल इसके महानिदेशक हो जाएंगे। अच्छा, ईडी, ईडी का कल मैंने आपको बताया था। अच्छा, सीबीआई का एक मेघ चक्र, ऑपरेशन मेघ चक्र याद रखेंगे। और ऑपरेशन ऑक्टोपस कल मैंने बताया था ईडी से रिलेटेड, जो कि पीएफआई के लिए इसने चलाया था ऑपरेशन। ऑपरेशन ऑक्टोपस इजी से, ईडी से, मेघ चक्र सीबीआई से। ऑपरेशन ओलिविया, ये ओलिव रिडले कछुओं की प्रजाति के संरक्षण के लिए आईसीजी हर साल चलाती है। आईसीजी यानी कि इंडियन कोस्ट गार्ड। Railway के द्वारा तो आहट और अनामत पहल मैं बता ही चुकी हूँ। अगला प्रश्न है, छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों का उद्घाटन प्रधानमंत्री कर दिए हैं, कहाँ किए हैं? तो अहमदाबाद में किए हैं। अहमदाबाद में जो कि विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है, नरेंद्र मोदी स्टेडियम, यहाँ इन्होंने इसका शुभारंभ किया है, जिसका शुभंकर है सावज, इसका एंथम है इस खेल का, जुड़ेगा इंडिया जीतेगा इंडिया, और थीम है celebrating unity through sports. Ahmedabad के बारे में अभी बता ही चुकी हूँ मैं आप लोगों को। अहमदाबाद से ये भी आप रिलेट कर सकते हो कि भारत का सबसे बड़ा जो हृदय हॉस्पिटल, हार्ट हॉस्पिटल है, इसी अहमदाबाद में लास्ट ईयर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उद्घाटन किया था। प्रधानमंत्री संग्रहालय का उद्घाटन दिल्ली में, इसके अलावा खेलो इंडिया यूथ गेम्स का पहला एडिशन दिल्ली में, चौथा पंचकुला में, बैंगलोर में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का दूसरा एडिशन हुआ, जिसमें टॉप पर थी जैन यूनिवर्सिटी। जैन यूनिवर्सिटी नहीं थी टॉप पर, कौन थी दिमाग से निकल रहा है, बताइएगा। चलिए टॉप पर कौन सी यूनिवर्सिटी रही थी? भारत का पहला कोचिंग हब कहाँ खुलेगा? तो ये जयपुर में खुलेगा। देखिए आज के 10 क्वेश्चन हम लोगों ने डिस्कशन कर लिए, लेकिन कहीं भी मैंने आज स्टेट मैप पर फोकस नहीं किया है। सिर्फ झारखंड वाला आया उसे भी मैंने सिर्फ एक क्वेश्चन को आपको मैप से दिखाया है। बाकी आज हम ना स्टेट के जो सिटीज हैं उन पर फोकस कर रहे हैं, उनके एक्स्ट्रा फैक्ट। तो भारत का जो पहला कोचिंग हब है ये जयपुर का जो प्रताप नगर है, यहाँ पैंसठ हजार वर्ग किलोमीटर में स्थापित किया जाना है। कोचिंग की सर्व सुविधा युक्त मतलब सारी व्यवस्थाएं हैं जो कि इसीलिए तो इसे कोचिंग हब कहा जा रहा है। लगभग लगभग ढाई सौ करोड़ रुपए की लागत से तैयार किया जाएगा। सूरत ये ताप्ती नदी के किनारे बसा हुआ है, गुजरात में ही स्थित है। अब भारत का पहला बुलेट ट्रेन का जो स्टेशन है ना इसी सूरत में बनकर के तैयार हुआ है। जैसलमेर में इंडियन आर्मी के द्वारा सबसे बड़ा भारतीय झंडा स्थापित किया गया था। इंदौर भारत का सबसे स्वच्छ शहर और भारत का पहला वाटर प्लस शहर भी हो जाएगा। जयपुर में भारत का पहला ऑर्गन डोनर मेमोरियल रिलेट कर सकते हो और इसके अलावा 2019 में इसे यूनेस्को के द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया था। मैंने कल आप लोगों से पूछा था सीबीआई का एक ऑपरेशन जिसका नाम है ऑपरेशन मेघ चक्र। आज का सवाल है हाल ही में मोहम्मद बिन सलमान किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं? आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा और फिर आपके जो भी फीडबैक है फीडबैक आप दे सकते हैं। मेल आईडी मैंने आप लोगों को ऑलरेडी मेरे Telegram चैनल पर प्रोवाइड करा रखी है। Telegram में चैनल का नाम है kalyanimam पीडीएफ, डेली की क्विज और पीडीएफ के लिए वहां ज्वाइन कर लें। मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you so much.